पुर्णिया जिले के गुलाबाग में एक बड़ी घटना होते होते बच गया सोनौली चौक इस्थित अवेद रूप से रोजाना लग रही जूट मंडी में अचानक एक ट्रेक्टर में लदे जूट में आग लग गया पुरित किसान ने अंदेशा जताया की रेट मोल भाव करने के दौरान किसी ने इर्शियावस पीछे से जूट में आग लगा दिया आग लगने के बाद आसपास के दुकंदारों में हरकंप मज गया किसी तरह अस्थानी लोगों के सहयोग से एवं आयर ब्रिगेट की मदद से आग पर काबू पाया गया मालूम हो कि कई बार इस जूट मंडी को यहां से हटाने की मांग उठ रही है जोंकि सुनौली चौग पर जाम का यह मुख्य कारन बना हुआ है आज अगर सा समय रहते आग पर काबू नहीं पाया जाता तो एक बड़ा हाथसा होने से कोई नहीं रोक सकता था सिटी हलचल के लिए सरोच कुमार की रिपोर्ट तो पता चलना है किसे वारे में अगरी नहीं तो आग कर लगने कोई रीजन होगा ना आग के लिखने से किल ने लगा दिया होगा है कहां से लेके आ रहा है लगा किसे लेके हैं लगाक इतना कैस वाट हुआ हो यह देर से दूलक का सब किसान का माल है इस हो जाना परिशानी है क्या परिचे हुआ मोहन कुमारदास घर बारा गोठी किस जगा पगटना हुआ इसनाली चोप्तिने दी बताईया आँ के लगा कि लगा कि देखे तहां किसी को नहीं देखे बेपारी वब चले बुजा रहा है कि अंदेशा लगा जारा कोई आंग लगा दिया आपका हाँ वही लग नहीं दो तो बिजनी से लगता तो उपर से लगता बीच में पूजे शॉफिंग मतलब दे बिक शॉफ लेडीज वेर जेंट स्वेर के मिलेंगे पहत्री नुट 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 नुट